चैप्टर दोस्तों हमारा s block एलिमेंट। तो s block element element में आज हम लोग sodium chloride, सोडियम हाइड्रोक्साइड और वॉशिंग सोडा के बारे में पढ़ेंगे।
sodium chloride के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे दोस्त। sodium chloride का केमिकल फॉर्मूला है NaCl और दूसरा नाम है कॉमन सॉल्ट और टेबल सॉल्ट। sodium chloride का कच्चा रूप, तो इसी को प्यार से क्या बोलते हैं, रॉक सॉल्ट। रॉक सॉल्ट का जो कलर होता है, रंग होता है, वो क्या होता है, भूरा कलर का। इसी को बोलते हैं चट्टान वाला, चट्टान वाला नमक। Nature, sodium chloride ionic compound है, क्योंकि sodium chloride टूट जाता है Na प्लस और Cl माइनस में। sodium chloride को तैयार करने का तरीका, समुद्री जल के सूर्य के द्वारा वाष्पीकरण के द्वारा तैयार किया जाता है sodium chloride को ज़्यादा पैमाने पर। प्रयोगशाला विधि, जब हाइड्रोजन क्लोराइड प्रतिक्रिया करता है सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, तब मेन प्रोडक्ट में sodium chloride और बाय प्रोडक्ट में वाटर का फॉर्मेशन करता है। तो हाइड्रोजन मेटल है, इलेक्ट्रॉन को लूज किया तो मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ। क्लोरीन नॉन मेटल है, इलेक्ट्रॉन को गेन किया तो क्लोरीन के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ। सोडियम मेटल है तो इलेक्ट्रॉन को लूज किया तो सोडियम के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ और ऑक्सीजन के मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ। हाइड्रोजन पॉजिटिव, क्लोरीन नेगेटिव। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उसी तरह एसिड को क्या पसंद है, बेस। और एसिड और बेस के रिएक्शन से यहाँ वाटर बन गया। और मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल। तो मेन प्रोडक्ट में NaCl का भी फॉर्मेशन हो गया। sodium chloride का गुण, तो sodium chloride चरक कलर का रवेदार पदार्थ होता है। sodium chloride गंधहीन होते हैं। sodium chloride पानी में अत्यंत घुलनशील होते हैं। तरल अवस्था और गला हुआ अवस्था में विद्युत का अच्छा सुचालक होता है sodium chloride. रिएक्शन का मतलब होगी दोस्त रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनाना। जब sodium chloride प्रतिक्रिया करता है सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, तब मेन प्रोडक्ट रूप में सोडियम बाइसल्फेट बनाता है और बाय प्रोडक्ट रूप में हाइड्रोजन क्लोराइड बनता है। तो हाइड्रोजन क्लोराइड एक तरह का गैस है, ये बर्तन से वेपराइज हो जाता है।
सोडियम मेटल है तो मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ, क्लोरीन नॉन मेटल तो मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ। सल्फ्यूरिक एसिड को तोड़ते हैं तो H plus और H S O four minus में टूटता है। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उसी तरह मेटल को नॉन मेटल पसंद है, तो बाय प्रोडक्ट में एच सी एल बन गया। अब ये एन ए प्लस इस H S O four minus के साथ रिएक्शन करके सोडियम बाइसल्फेट का फॉर्मेशन करता है। सिल्वर नाइट्रेट का जलीय घोल जब प्रतिक्रिया करता है sodium chloride के जलीय घोल के साथ तो मेन प्रोडक्ट में सिल्वर क्लोराइड अवक्षेप के रूप में प्राप्त होता है और सोडियम नाइट्रेट जलीय अवस्था में ही रह जाता है। तो सिल्वर मेटल है तो मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ, नाइट्रेट नॉन मेटल तो मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ, सोडियम मेटल है तो मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ और क्लोरीन नॉन मेटल है तो इलेक्ट्रॉन को गेन किया और उसके मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उसी तरह मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल। तो इस तरह हमारा सिल्वर क्लोराइड बन गया। फिर मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल, तो सोडियम नाइट्रेट के साथ रिएक्ट करके सोडियम नाइट्रेट का फॉर्मेशन कर दिया। sodium chloride का उपयोग, sodium chloride का यूज टेबल सॉल्ट के रूप में किया जाता है। सोडियम कार्बोनेट को तैयार करने में भी sodium chloride का यूज होता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला होता है एन ए ओ एच, व्यापारिक नाम है कास्टिक सोडा। नेचर है आयोनिक कंपाउंड। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड टूट जाता है एन ए प्लस और ओ एच माइनस के रूप में, मतलब आयन के रूप में, इसलिए इसको प्यार से आयोनिक कंपाउंड कहते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड है एक तरह का मजबूत बेस, जहां पर पीएच का वैल्यू तेरह है। सोडियम हाइड्रोक्साइड को तैयार करेंगे, ये हमारा क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड को तैयार किया जाता है जलीय घोल sodium chloride में जब इलेक्ट्रिक करंट दिया जाता है तब तैयार हो जाता है सोडियम हाइड्रोक्साइड, और उस बर्तन का नाम है कास्टनर केलनर सेल। जब sodium chloride प्रतिक्रिया करता है वाटर के साथ इलेक्ट्रिक करंट देने पर, तो मेन प्रोडक्ट रूप में सोडियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त होता है और कैथोड रोड पर हाइड्रोजन गैस और एनोड रोड पर क्लोरीन गैस। देखिए दो ट्रिक क्या है, कार, तो सी ए का मतलब हो गया कैथोड का रोड, तो कैथोड के रोड पर क्या होता है हमेशा रिडक्शन। ट्रिक है आओ, ए हो गया एनोड, तो एनोड रोड पर हमेशा क्या होता है ऑक्सीडेशन। तो जब सोडियम मेटल है, जब भी कभी मेटल वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो मेटल का हाइड्रोक्साइड बनता है, तो सोडियम का हाइड्रोक्साइड बन गया। क्लोरीन का स्टेबल फॉर्म क्लोरीन गैस होता है और हाइड्रोजन का स्टेबल फॉर्म हाइड्रोजन गैस होता है।
प्रॉपर्टीज, वाइट कलर का होता है और ये हमारा मोम के जैसा होता है। ये भी हमारा क्या है, गंधहीन सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड के चारों ओर के मॉलिक्यूल पानी को अवशोषित करते हैं, इसीलिए वह प्रकृति में हाइड्रोस्कोपिक कहलाते हैं। रासायनिक गुण, सोडियम हाइड्रोक्साइड का रिएक्शन एयर के साथ। जब सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉलिड अवस्था में होता है वह प्रतिक्रिया करता आर्द्रता के साथ तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का जलीय घोल प्राप्त होता है। जब सोडियम हाइड्रोक्साइड का जलीय घोल प्रतिक्रिया करता कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ, तब मेन प्रोडक्ट रूप में चरक कलर का पाउडर प्राप्त होता है जो सॉलिड अवस्था में होता है। तो सोडियम कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट किया तो सोडियम कार्बोनेट बना लिया और हाइड्रोजन ऑक्सीजन कॉम्बिनेशन से फिर यहाँ वाटर बन गया। क्षारीय प्रकृति, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड एक तरह का मजबूत बेस है जो प्रतिक्रिया करता है एसिड के साथ और बनाता है सॉल्ट और वाटर। तो जब सोडियम हाइड्रोक्साइड प्रतिक्रिया करता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ तो मेन प्रोडक्ट रूप में sodium chloride और बाय प्रोडक्ट रूप में वाटर का फॉर्मेशन करता है। सोडियम मेटल है, एक इलेक्ट्रॉन को लूज किया तो सोडियम के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया। ऑक्सीजन नॉन मेटल है, एक इलेक्ट्रॉन गेन किया तो ऑक्सीजन के मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया। हाइड्रोजन मेटल है, एक इलेक्ट्रॉन को लूज किया तो हाइड्रोजन के मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया। क्लोरीन नॉन मेटल है, एक इलेक्ट्रॉन गेन किया तो क्लोरीन के मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उसी तरह एसिड को बेस पसंद है, तो एसिड और बेस के रिएक्शन से वाटर बन गया। और मेटल को क्या पसंद है, नॉन मेटल, तो यहाँ पर मेन प्रोडक्ट रूप में sodium chloride का फॉर्मेशन हो गया। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज़, यह एक तरह का लेबोरेटरी रिएजेंट है, इसका यूज अक्सर लैब में होते रहते हैं। बॉक्साइट और को शुद्ध करने के लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग होता है। और का मतलब होता है अयस्क। बॉक्साइट और का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो गया A L two O three two mole of water, इसको पढ़ते हैं एल्यूमिना डाइहाइड्रेट। तेल को शुद्ध किया जाता है सोडियम हाइड्रोक्साइड की मदद से। अब हम लोग तो सोडियम कार्बोनेट के बारे में पढ़ेंगे। तो सोडियम कार्बोनेट का केमिकल फॉर्मूला हो गया N A two C O three ten H two O. तो N A two C O three को पढ़ते हैं सोडियम कार्बोनेट, दस को डेका, वाटर को हाइड्रेट, पूरा नाम हो गया सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट।
केमिकल नेम हो गया सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। व्यापारिक नाम हो गया वॉशिंग सोडा। वॉशिंग सोडा को प्यार से धोवन सोडा भी बोलते हैं। वॉशिंग सोडा को तैयार कैसे करेंगे, ये हमारा क्या वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो वॉशिंग सोडा को तैयार किया जाता है सॉल्वे प्रोसेस के द्वारा, इसी को बोलते हैं अमोनिया सोडा प्रोसेस, निम्नलिखित स्टेप के द्वारा। कार्बन डाइऑक्साइड गैस को प्रवाहित किया जाता है जलीय घोल sodium chloride में, तब तब वह अमोनिया के साथ संतृप्त होता है। जब अमोनिया प्रतिक्रिया करता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के साथ, तब मेन प्रोडक्ट रूप में अमोनियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मेशन करता है। sodium chloride प्रतिक्रिया कर रहा है अमोनियम बाइकार्बोनेट के साथ, तब मेन प्रोडक्ट रूप में सोडियम बाइकार्बोनेट बना रहा है। सोडियम बाइकार्बोनेट को प्यार से बेकिंग सोडा बोलते हैं, मतलब खाने वाला सोडा को बेकिंग सोडा बोलते हैं, और बाय प्रोडक्ट रूप में अमोनिया क्लोराइड का फॉर्मेशन करता है। तो सोडियम मेटल है, एक इलेक्ट्रॉन को लूज किया, मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया। क्लोरीन नॉन मेटल है, एक इलेक्ट्रॉन को गेन किया तो क्लोरीन के मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया। अमोनियम मेटल है तो मुंडी पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया। बाइकार्बोनेट नॉन मेटल तो मुंडी पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया। तो N A plus H C O three minus के साथ रिएक्ट किया, सोडियम बाइकार्बोनेट बना लिया। फिर N H four C L minus के साथ रिएक्ट किया और अमोनिया क्लोराइड का फॉर्मेशन कर दिया। सोडियम बाइकार्बोनेट को गर्म करने पर, जब सोडियम बाइकार्बोनेट को गर्म किया जाता है तब मेन प्रोडक्ट रूप में सोडा का राख और बाय प्रोडक्ट में वाटर मॉलिक्यूल और कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन करता है। तो देखिए तो जब हम लोग कभी भी कार्बोनेट को तोड़ते हैं तो वह टूटता है कार्बन डाइऑक्साइड और नेसेंट ऑक्सीजन में। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में बाय प्रोडक्ट रूप में निकल गया। अब ये हाइड्रोजन इस नेसेंट ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके वाटर मॉलिक्यूल बना देता है और जो बाकी बच गया वो हमारा सोडियम कार्बोनेट बच जाता है, जिसको प्यार से सोडा का राख बोलते हैं। सोडा का राख को घुलाया जा रहा है पानी में, तब वह बदल जा रहा है क्रिस्टलीकरण में। सोडियम कार्बोनेट का जलीय अवस्था में क्रिस्टलाइजेशन क्रिस्टलीकरण का प्रोसेस करने पर मेन प्रोडक्ट रूप में सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट का फॉर्मेशन होता है। इसी को प्यार से क्या बोलते हैं, वॉशिंग सोडा, और हिंदी में इसको, हिंदी में बोलते हैं इसको धोवन सोडा।